जय हिंद। मैं Sandeep Kumar आप सभी के सामने हमारा झारखण्ड MCQ सेशन लेकर आया हूँ। इस सेशन में जितने भी एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं क्वेश्चंस, उस टाइप्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको एक क्रमबद्ध तरीके से सजा कर लाया हूं, जो कि आपके JPSC और JSSC के हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए डिस्कस करते हैं हम लोग क्वेश्चंस को। अगर आपको किसी का भी क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, कनाडा बांध किस नदी पर है? आपके ऑप्शन है मयूराक्षी नदी, स्वर्णरेखा नदी, दामोदर नदी और इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले मैं आंसर बता देता हूं कि इसका आंसर होगा मयूराक्षी नदी। दोस्तों, कनाडा बांध जो कि दुमका में स्थित है, आपको मैं बता देता हूँ झारखंड राज्य के दुमका में स्थित है। आप लोग इनको, इस डैम को मसानजोर मसानजोर डैम के नाम से जानते होंगे, है ना। इस डैम को मसानजोर डैम के नाम से जानते होंगे, क्योंकि कनाडा देश से इनका सपोर्ट मिलता है इस डैम को, इसलिए इसका नाम कनाडा बांध रखा गया है, ठीक है। और ये मयूराक्षी नदी जो दुमका होते हुए जो नदी जाती है, दुमका हो, होते हुए जो नदी गुजरती है, उसी नदी पर यह स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और इसमें जो स्वर्ण रेखा और दामोदर नदी है जो कि जमशेदपुर साइड से निकलती है, ये भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट नदियां हैं। इसके बारे में हम फिर अगले क्लास में या कभी कोई क्लास में हम लोग नदियों के बारे में जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें डिस्कस करेंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, झारखंड का बेतला राष्ट्रीय उद्यान, बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस वन्य प्राणी के लिए प्रसिद्ध है? ये सब जितने भी क्वेश्चन हैं ये सब प्रीवियस क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है, या तो JSSC में आए हैं या तो jpsc में आए हैं, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है इसको याद रखना। चलिए, आपके रिव्यू और रिवीजन के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी तैयारी कैसी है वो आप रिव्यू और रिवीजन कर सकते हो। तो ऑप्शन है बाघ, शेर, हाथी, घोड़ा। तो इसका ऑप्शन होगा बाघ, यानी कि टाइगर रिजर्व आपका राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। आपको कमेंट बॉक्स में बना बताना है कि ये बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, झारखंड राज्य के किस डिस्ट्रिक्ट में बेतला राष्ट्रीय उद्यान पड़ता है, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, झारखंड की गंगा नदी किस जिले से होके गुजरती है? झारखंड की गंगा नदी, इसके कहने का ये मतलब है कि जो झारखंड राज्य है अपनी गंगा नदी किस जिले के अगल बगल से वो गुजरती है। तो ये मैप में भी मैं समझाऊंगा आपको। सबसे पहले हम लोग मैप का भी क्लास करेंगे, मैप का एक एक क्लास होगा, तो आप लोग भी बने रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पे JPSC के पीटी से संबंधित एक बहुत ही स्पेशल बैच हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरह से तैयारी कराई जाएगी। तो इसका ऑप्शंस है साहिबगंज, रांची, लातेहार और कोडरमा। आपका ऑप्शंस का आंसर है साहिबगंज, यानी कि साहिबगंज से होकर गुजरती है। यहाँ पे आप मैप में देख रहे होंगे कि ये जो गंगा रिवर है, एक साइड साहिबगंज डिस्ट्रिक्ट पड़ता है और एक साइड मनिहारी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है। तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि मनिहारी डिस्ट्रिक्ट जो है, मनिहारी डिस्ट्रिक्ट है जो जो मनिहारी डिस्ट्रिक्ट है वो किस स्टेट का डिस्ट्रिक्ट है, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। मनिहारी डिस्ट्रिक्ट किस स्टेट में है, आपको कमेंट में लिखना है स्टेट, इसके बाद लिखना है मनिहारी, ठीक है, मनिहारी, ओके। ये सब बहुत ही ज़्यादा एक्टिविटी करने से आपको ज़्यादा याद रहने वाला है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। में क्वेश्चन नंबर चार में लावालौंग अभ्यारण्य, याद रखिएगा लावालौंग अभ्यारण्य के बारे में पूछा जा रहा है। लावालौंग अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? आपको अभ्यारण्य याद होने चाहिए, जितने भी अभ्यारण्य है किस जिले में है, किस लिए प्रसिद्ध है, है ना, किस लिए प्रसिद्ध है, और इसका एरिया भी कभी-कभी पूछा जाता है। ये एक एक चीज़ हम लोग यहाँ पे एक एक पॉइंट को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। हम लोग जो अदर क्लास करेंगे एक दिन अभ्यारण्य का, अभ्यारण्य के ऊपर मैं पूरा डिस्कशन क्लास में बनाऊंगा और आप लोग उसे देखना। अगर कोई भी आपको उससे प्रॉब्लम हो तो फिर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना। आते हैं इसके ऑप्शन है चतरा, दुमका, गुमला और लातेहार, ये चार ऑप्शन है। और जो लावालौंग अभ्यारण्य है वो झारखंड के चतरा जिले में है, ठीक है। आपके लिए एक क्वेश्चन और है कि ये जो लावालौंग अभ्यारण्य है इसमें सबसे प्रसिद्ध, सबसे प्रसिद्ध वन्य जीव कौन से हैं? वन्य जीव कौन से सबसे प्रसिद्ध वन्य जीव है, ठीक है, आप इसका कमेंट करेंगे। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक्चुअली, जिनको पता होता है, जिनको पता है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा इजी हो गया है ना, उनको लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, लेकिन क्या होता है दोस्तों कि ये एग्जामिनेशन में जाके कन्फ्यूज़न ना क्रिएट कर दें, इसलिए है ना। बहुतों का कहना होता है कि ये तो चुनाव से जीत कर आते हैं विधानसभा के चुनाव में या राज्यसभा में, तो फिर वो बनते हैं यहाँ पे, है ना। तो लेकिन इसकी जो नियुक्ति करती हैं वो आपके ऑप्शन है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल और प्रधानमंत्री, इन तीनों में से, चारों में से कौन होंगे? इसके मेन आंसर है, इनका सही आंसर है राज्यपाल। राज्यपाल के द्वारा इनकी शपथ ली जाती है, राज्यपाल के द्वारा इनके ही अंडर साइन में, ठीक है, इनका ही अंडर साइन में इनका नियुक्ति होता है, जो हमारे सीएम होते हैं, चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अभी आपका एक क्वेश्चन सीएम के द्वारा दे देते हैं कि अभी जो हेमंत सोरेन है, अभी जो हेमंत सोरेन है हमारे मुख्यमंत्री, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, तो ये कितने नंबर के, इनका नंबर कितना है, कितने नंबर में Total number of chief minister में ये कितने नंबर के चीफ मिनिस्टर हैं, आप नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख के देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में बिरसा आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ है? बिरसा आंदोलन के बारे में हम लोग एक चैप्टर बनाएंगे एक इसमें डिस्कशन क्लास में। और बिरसा आंदोलन बहुत ही ज़्यादा, प्रत्येक आंदोलन से भी आपका JPSC में क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो बिरसा आंदोलन का मुख्य केंद्र कहाँ था? तो खूंटी, लातेहार, चतरा, दुमका। हमेशा सभी ऑप्शंस पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि क्या होता है कि कभी-कभी जरा सी चूक हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, इसलिए, ठीक है। तो इसका मेन आंसर होगा या सही आंसर होगा खूंटी, ठीक है। तो आपके लिए एक क्वेश्चन इस क्वेश्चन से है कि बिरसा आंदोलन का जनक किन्हें माना जाता है? बिरसा आंदोलन का जनक किन्हें माना जाता है? अगर आपको ये क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, झारखंड राज्य में जल संरक्षण के लिए निर्माण किस वर्ष में शुरू की गई है? ठीक है, जल संरक्षण के लिए जो डोभा का निर्माण किया जाता है, है ना, वो किस वर्ष में? आपका ऑप्शन 2011, 2013, 2016, 2018। मैं बहुत ही अच्छी तरीके से आपको बताऊंगा कि जब भी ईयर से संबंधित, जब भी ईयर से संबंधित कोई क्वेश्चन आते हैं तो आपको उसको कैसे अटेंड करना है, आपको कैसे देखना है कि कौन सा, कैसे अनुमान लगाना है अगर आपको विशेष तरह से उसको याद नहीं है तो, ठीक है। इसका आंसर अभी होगा 2016, ठीक है। और हमारे जो भी JPSC स्पेशल पीटी स्पेशल जो बैच है उसमें आपका एक एक पॉइंट पे सिलेबस के आधार पर एक एक टॉपिक पे हम लोग डिस्कस करेंगे, एक एक टॉपिक पर। तो उसके लिए आप जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, और नोटिफिकेशन का जो बेल है उसको आप जल्दी से जल्दी प्रेस कर ले ताकि आपके लिए हर एक वीडियो को देखना संभव होगा, वो भी free of cost. Next question है पारसनाथ पहाड़ी, जो कि आया हुआ क्वेश्चन दोस्तों, जो भी तैयारी कर रहे हैं उनको भी पता होगा कि कितना इंपॉर्टेंट ये सब क्वेश्चन है। झारखंड में जो पारसनाथ पहाड़ी है वो किस जिले में स्थित है? आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे बताना है कि किस जिले में ये स्थित है। आपके ऑप्शन है गिरिडीह, लातेहार, कोडरमा, दुमका। तो आपका सही आंसर है गिरिडीह, ठीक है। गिरिडीह जिसमें पारसनाथ की पहाड़ियाँ स्थित है, ठीक है। ये आपके लिए इस, इस क्वेश्चन से एक क्वेश्चन मेरे पास बन रहा है। देखिए हर एक क्वेश्चन के अंदर तीन चार पाँच छः क्वेश्चन आप क्रिएट कर सकते हो। अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप क्रिएटिविटी सीखो, क्रिएटिविटी सीखो। इसका मतलब एक क्वेश्चन के अंदर जितने क्वेश्चंस निकल रहे हैं उस क्वेश्चंस का आंसर आपको ढूंढना है। उससे क्या होगा कि आपकी तैयारी और भी स्ट्रांग हो जाएगी, ठीक है। और भी जो कुछ टिप्स और बहुत ही साधारण सी जो कि आपको बातें ध्यान में रखनी चाहिए वो चीज़ हम लोग यहाँ पे क्ला-, क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो गिरिडीह, तो ये किस धर्म से जुड़ी हुई है?
ये किस धर्म से जुड़ी हुई है? तो जैन धर्म से जुड़ी हुई है। तो जैन धर्म से जुड़ी हुई है तो इसके सबसे पहले गुरु, ये भी कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि इसके सबसे पहले जैन धर्म के जो गुरु थे उनका नाम क्या है। ठीक है, तो ये सब दिमाग में आपके आना चाहिए जब हम लोग धर्म के बारे में पढ़ेंगे। झारखंड में कितने तरह के धर्म हैं, कौन से धर्म विशेष तरह है, कौन से धर्म में कितनी संख्या है, तो ये सब के बारे में आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल में आपको बताया जाएगा। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। दलमा गज अभ्यारण्य, दलमा गज अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में है? ठीक है, देखिए अभ्यारण्य से भी क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरह से भी। एक तो पूछा जाता है कि ये अभ्यारण्य किस वन्य जीव के लिए फेमस है, वन्य जीव के लिए फेमस है। और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है ये जिला कितना, कौन सा जिला में, सॉरी कौन सा जिला में स्थित है। ठीक है, और दूसरा पूछा जाता है कि इसकी स्थापना कब की गई, स्थापना कब की गई। और तीसरा यदि बहुत ज़्यादा भौगोलिक उपकरण से पूछा जाएगा, भौगोलिक दृष्टिकोण से, तो आपको पूछा जाएगा कि इसका एरिया कितना दूर दूर में फैला हुआ है। ठीक है, तो आइए ऑप्शन पे चलते हैं। सबसे पहले दलमा गज अभ्यारण्य, यानी कि देखिए यहाँ पे गज लिख दिया है तो आपको समझ में आना चाहिए कि ये जो दलमा अभ्यारण्य है झारखंड में, वो हाथियों के लिए, गज मीन्स हाथियों, हाथियों के लिए फेमस है। हाथियों का वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा संरक्षण के लिए ये वहाँ पे अभ्यारण्य बनाया गया है। तो इसका ऑप्शंस है पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, लातेहार, कोडरमा। इसका सही आंसर होगा पूर्वी सिंहभूम। आप अगर दुमका से जमशेदपुर, दुमका साहिबगंज या गोड्डा तरफ से आप अगर जमशेदपुर जाओगे तो जो रास्ते से आप गुजरोगे वो दलमा पहाड़ी के ही बगल से आपका रास्ता गुजरेगा, तो आप वहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो दोस्तों ये आज दस ही क्वेश्चन रहने देते हैं क्योंकि आज पहला इसके लिए क्लासेस है। और जो भी आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हो JPSC बैच हमारा, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा आपका JPSC का बैच, और वो यूट्यूब के चैनल पे हमारे, कौन से यूट्यूब के चैनल पे, Study Tips में आपका दिखाया जाएगा। ठीक है, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। उसके साथ साथ हम लोग रिव्यू या रिवीजन बैच भी हम लोग ला रहे हैं, जो कि आपकी तैयारी कैसी है, आपको रिवीजन करनी चाहिए। तो उसमें MCQ जो कि आपकी पीटी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, और डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की भी यहाँ पे तैयारी की जाएगी। डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव एग्जाम के लिए भी आपकी तैयारी यहाँ पे हो जाएगी। आपको कुछ क्वेश्चंस दिए जाएंगे, इसके बाद आपको उसको अपने घर में पेपर पेन से लिखना है और उसको अपलोड करना है। इसके बाद आपको विद इन टू से तीन, दो से तीन दिन के बीच में आपको उसका रिजल्ट आपको मिल जाएगा कि आपकी लिखने की क्वालिटी कैसी है, आपको कहाँ पे सुधार की ज़रूरत है और आप कैसे लिखते हैं, आप कितने मार्क्स के हकदार हो। इससे क्या होगा कि आपकी बहुत ही बढ़िया तैयारी हो जाएगी पीटी के लिए भी और मेंस के लिए भी। ठीक है, तो विशेष करके अभी झारखंड स्पेशल और भी बहुत सारे बैच हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। तो free of cost Jharkhand JPSC पीटी स्पेशल बैच के लिए आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे कमेंट कर सकते हैं कि आप अगर ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो, और आपकी तैयारी कैसी चल रही है वो भी कमेंट कर सकते हैं। तो सब्सक्राइब कीजिए Study Tips को, जिसके संकल्प है आपकी जीत की। ठीक है, आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर और व्हाट्सएप पर और टेलीग्राम पर। ठीक है दोस्तों, और हमारे अदर भी कुछ बैचेस हैं जैसे SSC, CGL, CHSL, RRB, NTPC group D की, JPSC की, बीपीएससी की, यूपीएसआई की, जूनियर इंजीनियर की, असिस्टेंट इंजीनियर की, सभी बैचों को हम लोग यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मटेरियल उपलब्ध कराते हैं। दोस्तों JPSC PT स्पेशल बैच में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मटेरियल भी दिया जाएगा, जो कि आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बने रहिए हमारे साथ। Study Tips को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे कमेंट कीजिए आप अपने सुझाव, अपने जितने भी सुझाव हैं आप नीचे कमेंट कीजिए। Thank you so much, all the very very best.